रोटियां तो हर घर में बनती है, ये हम सब जानते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं इनको हम नरम, मज़ेदार और बहुत ही कम वक्त में कैसे बनाएं, तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। कोई भी स्टेप मिस नहीं करिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हमें यहाँ पे गेहूं का आटा लेना है। तीन कप मैंने लिए हैं छोटे कप से। थोड़ा सा नमक डाला है चुटकी भर और इसको पहले मिक्स करना है नमक को और फिर थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, तेल मैंने एक चम्मच डाल दिया है और इसको भी अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद गर्म पानी लिया है मैंने, ज़्यादा गर्म भी नहीं है, कोसा पानी है और इसको थोड़ा थोड़ा डाल के हमें मिक्स करना है। पहले गोंदना नहीं है, पहले मिक्स करना है आटे को। ये देखिए, पहले थोड़ा सा मैंने साइड में रखा है मिक्स करके और इसी तरह इस साइड को भी आ, आटे को मैंने अच्छे से मिक्स किया है और ये जो बर्तन है इसको बिल्कुल क्लियर करना है। ये देखिए आप इस तरह से, इससे आपका बर्तन भी बिल्कुल क्लियर दिखेगा। और इसके बाद हमें आटा गूंदना शुरू कर देना है, लेकिन हाथ पे थोड़ा थोड़ा ड्रॉप वाइज पानी हमें डालते जाना है। इससे आटा बहुत ही नरम हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है आटे को, थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और इसको गोंद लेना है। तो इसके बाद जब एक दो तीन मिनट तक आप इसको गोंद लें, इस पर हम थोड़ा सा ऑयल डाल के रखेंगे। ये देखिए, तेल जो है मैंने एक दो चम्मच डाल दिए इस पर। इसको अच्छे से लगा के इसको हम कवर करके रखेंगे दस पंद्रह मिनट के बाद। ये देखिए आप कैसा हो गया। इसमें ग्लूटेन जो होता है वो बिल्कुल ये इसको आटे को बहुत नरम बना देता है जब हम रेस्ट पे रखते हैं। और इसी आटे को अब हमें ये देखिए इस तरह से रोल करना है चकले पे। ये देखिए, इससे ये और सॉफ्ट हो जाएगा। और हमें क्या करना है, हम इसकी लोइयाँ काट लेंगे। ये प्रोसेस जो है, ये स्टेप जो मैं आपको बोल रही हूँ, ये ट्रिक, इससे आपका बहुत ज़्यादा टाइम बच जाएगा इंशाल्लाह। तो ये देखिए, इस तरह हमें कट करने हैं इक्वल पीसेस में इसको। और जैसे कश्मीर में हम रोटियां बनाते हैं, दो दो पेड़े हम ज्वाइन करते हैं एक रोटी के लिए, तो इस तरह से हमें पेड़े तैयार कर लेने हैं। तो पहले सारी जो है इनको डिवाइड करके रखेंगे सारे पीसेस को, दो दो पीसेस में इस तरह डिवाइड करके हमें इसमें ऑयल लगाना है या बटर लगाना है, जो आपको अच्छा लगे। इस तरह मैं बटर लगा रही हूँ, तो या रिफाइंड ऑयल भी आप लगा सकते हैं इस पर। इसके बाद जो है इस तरह से इसको थोड़ा सा फैला देना है इस तरह हाथ से। ये देखिए अब मैं कैसे कर रही हूँ इसको। तो इसके बाद हमें इसको इस पे रखना है, बर्तन में रखना है, या आप देखिए इस तरह भी हाथ से इसको फैला के आप इनको इस तरह रखें। और जो नीचे वाली रोटी थी पहले हम इसी को बेल लेंगे।
और तवा गरम करने के लिए हमें पहले ही रख देना है। तवा बहुत गर्म होना चाहिए। अगर तवा गर्म नहीं होगा तो रोटी हमारी सॉफ्ट नहीं बनेगी। इस तरह से हमें रोटी बेलनी है आहिस्ता हल्के हाथों से। आप चाहे तो इस पर सूखा आटा भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप आटा बहुत अच्छे से गूंद लेंगे तो आपको ज़रूरत नहीं है, रोटी चिपकेगी नहीं। तो ये देखिए, हल्के हाथों से इसको एक शेप देनी है, अच्छे से गोल शेप देनी है और इसके बाद गरम तवे पे इसको डाल देना है इस तरह से। ये देखिए, जब इसमें थोड़े से बबल्स निकलना शुरू हो जाएंगे तब इसको हमें पलटी देनी है इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे आप ऑयल बटर लगा सकते हैं क्योंकि हम इसको नून चाय के साथ सर्व कर रहे हैं। अगर आप सब्ज़ी के साथ खा रहे हैं तो ज़रूरत नहीं है इस पर बटर लगाने की या ऑयल लगाने की ज़्यादा। तो नून चाय के साथ बटर अगर इसमें हम लगाएंगे तो ये टेस्टी हो जाती है रोटी इस तरह से। तो यहाँ पे मैं और एक स्टेप आपको बताऊंगी। जब हम रोटी सेक रहे होते हैं तो तब तक आप दूसरी रोटी बना लेंगे। दूसरी रोटी रेडी करके रखेंगे आप जब तक एक रोटी पक जाएगी। इससे भी आपका टाइम बहुत बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने सूखा आटा लगाया, ये देखिए, इससे भी जल्दी होती है रोटी, जल्दी बन जाती है, चिपकती नहीं है। तो इसी तरह सेम प्रोसेस हम रिपीट कर रहे हैं यहाँ पे। तो और एक मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताऊंगी, जब हम रोटी बेल लेंगे इस तरह से तो आप इसको ट्रायंगुलर बना सकते हैं, ट्रायंगुलर शेप, वो भी बहुत अच्छी रोटी बनती है, सॉफ्ट बनती है। लेकिन इसको इस तरह कट लगाना है बीच में और इसके बाद इस तरह फोल्ड्स करने हैं, इससे शेप बिल्कुल परफेक्ट बनती है। ये देखिए, बिल्कुल ट्रायंगुलर बन गई ना रोटी। तो इसी तरह आपको भी बना लेना है, इसी तरह आप बना सकते हैं। ये रोटियां भी बहुत नरम, बहुत मज़ेदार बनती हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा और हमारे साथ अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर कर लीजिएगा। ये देखिए, अंदर से भी बहुत सॉफ्ट हुई है। तो रोटियां ये देखिए कितनी नरम है और मज़ेदार है और बहुत ही कम समय में हमने इनको बना लिया है। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पे आसान और मज़ेदार रेसिपीज़ मिलती रहेंगी इंशाल्लाह। तो चलिए मिलते हैं अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।